Good morning to all of you. स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए practice set नंबर 5। 1 से 4 तक ऑलरेडी अपलोडेड है, जो Eduteria Vol 1 का चलाया जाता है। साथ ही साथ प्लेटफॉर्म वॉल्यूम 2 के सारे सेट अपलोडेड है। अगर आप नहीं देखें तो जाके प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। अब बहुत सारे लोगों का क्यूरीज था टाइमिंग, तो टाइमिंग आप लोग एक अपने अकॉर्डिंग एक कंफर्म टाइमिंग मुझे बताइए कि जिस टाइमिंग में आप लोगों को सेट प्रोवाइड करवा दिया जाए उस टाइमिंग में डेली आप लोगों को सेट प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। मेरे अकॉर्डिंग नाइन ए एम एक सुटेबल टाइमिंग है, नाइन ए एम डेली आप लोगों को सेट प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। इसके अलावा अगर आप लोग कोई टाइमिंग चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइए कि हाँ ये टाइमिंग मेरे लिए सुटेबल है। साथ ही साथ एक चीज़ और आप लोगों को मैं बताना चाहता हूं कि अभी तक कुछ कारणवश डेली सेट्स प्रोवाइड नहीं हो पा रहे थे, आ, कुछ गैप्स आ गया था इधर 3-4 दिनों का, तो अब आप लोगों को डेली सेट प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। साथ ही साथ आप जो आप लोगों का 23 अगस्त को जो एग्जाम शेड्यूल था वो कैंसिल हो चुका है और न्यू एग्जाम डेट पब्लिश नहीं किया गया है। तो एक चीज़ ये ध्यान में रखिएगा, आप लोग की जो तैयारी है वो कंटिन्यू बेसिस पे करते रहिएगा, क्योंकि कभी भी आप लोगों का एग्जाम हो जा सकता है। मतलब विद इन इंफॉर्मेशन आया और उसके जस्ट 20 टू 30 डेज में आप लोगों का एग्जाम कंडक्ट करवा दिया जाएगा, जो कि एक काफ़ी कम टाइम इंटरवल होगा। तो इसलिए आप लोग अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखिएगा ताकि कभी भी एग्जाम ले लिया जाए आप उसकी तरह से आप उसके लिए पूरी तरह से प्रिपेयर हो। चलिए तो बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो ये कह रहा है कि पृथ्वी पर अक्षांश रेखाओं की कुल संख्या कितनी है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 181। क्यों? देखिए बात करते हैं अगर उत्तरी गोलार्ध में तो 90 अक्षांश रेखाएं, दक्षिण गोलार्ध में तो 90 अक्षांश रेखाएं और एक अक्षांश रेखा जो विषुवत रेखा हुआ, तो ऑप्शन नंबर 181 जो है वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस राज्य की अधिकतम सीमा म्यांमार से स्पर्श करती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number D Arunachal Pradesh जो है वो सबसे ज्यादा म्यांमार से स्पर्श करती है। देखिए भारत जो है वो कुल 7 देशों के साथ अपनी बाउंड्री शेयर करता है। पहला है बांग्लादेश, दूसरा चाइना, तीसरा पाकिस्तान, चौथा नेपाल, पांचवा म्यांमार, छठा भूटान और सातवां अफगानिस्तान। तो देखिए यहाँ पूछा है म्यांमार के साथ सबसे ज्यादा कौन, तो अरुणाचल प्रदेश। म्यांमार से और कौन कौन से राज्य करते हैं? मणिपुर करता है, नागालैंड करता है, मिजोरम करता है और अरुणाचल प्रदेश करता है। ये चार राज्य जो हैं वो म्यांमार से इसके साथ सीमा स्पर्श करता है। अगर हम बात करते हैं यहाँ म्यांमार के साथ पूछ लिया है आपसे कि सबसे ज़्यादा कौन कर सकता है, लेकिन हो सकता है कि आपसे कोई और सेट या कुछ एग्जाम में आपसे दूसरे कंट्रीज का भी नाम पूछ लिया जाए, तो आप उसे एक बार याद रखिएगा। मैं उसे बोलता हूँ, बांग्लादेश के साथ सबसे ज़्यादा शेयर करता है पश्चिम बंगाल, चाइना के साथ सबसे ज़्यादा शेयर करता है जम्मू कश्मीर, पाकिस्तान के साथ राजस्थान, नेपाल के साथ बिहार, म्यांमार के साथ अरुणाचल प्रदेश, भूटान के साथ असम और अफगानिस्तान के साथ जम्मू कश्मीर। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा question number third. Question number third कह रहा है धारबार समूह के चट्टाने बिहार के किन जिलों में मिलती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा, देखिए नवादा में भी मिलता है, जमुई में भी, मुंगेर में भी, यानी ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी जो होगा वो हमारा सही आंसर है। देखिए अगर हम बात करते हैं धारबार समूह की चट्टानें बिहार में कहाँ मिलती हैं, तो नवादा, मुंगेर और जमुई तीनों जगह मिलती है। पृथ्वी की तरल जो है वो पृथ्वी की तरल अवस्था में ठोस, मतलब तरल अवस्था से ठोस अवस्था की अगर हम बात करते हैं तो पृथ्वी की तरल अवस्था से ठोस अवस्था में जिस चट्टान का निर्माण हुआ है उसे आर्कियन युग की चट्टानें कहते हैं। ठीक है, आर्कियन युग की जो चट्टानें हैं उसी को दो भागों में विभक्त किया जाता है। पहला होता है आर्कियन चट्टान और दूसरा होता है धारबार चट्टान। ठीक है, आर्कियन चट्टान में जब पहले, पहली अपर्दित रूपांतरण होता है तो वही जो चट्टान होता है वो धारबार शैल कहलाता है। क्लियर है। और बिहार के दक्षिणी पूर्व भाग में ये जो चट्टानें हैं वो पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number four. Question number four कह रहा है सेबराव पहाड़ियां कहाँ स्थित है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सेबराव की पहाड़ियां जो है वो तमिलनाडु में स्थित है। तमिलनाडु की अगर बात करते हैं तो तमिलनाडु से याद रखिएगा कि यहाँ के जो गवर्नर हैं उनका नाम है बनवारी लाल पुरोहित। क्या नाम है? बनवारी, बनवारी लाल पुरोहित। तमिलनाडु से और चीज याद रखिएगा जैसे कि हो गया ऊटी, कोटागिरी, कुन्नूर, कोटिलम, ये सब पर्वतीय नगर जो है वो कहाँ है? तमिलनाडु में ही स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number five. Question number five कह रहा है मेघालय का पठार भाग है। तो मेघालय का जो पठार क्या है वो प्रायद्वीपीय खंड का पठार है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six. Question number six कह रहा है बोडो जनजाति है। तो ये कहाँ की जनजाति है? हम जनरली बोडो जनजाति जो है वो आसाम की जनजाति है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गाड़ो पहाड़ियां की ये जनजाति है। बोडो एक आसाम की भी जनजाति है। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven. Question number seven कह रहा है देश की इन मिट्टियों में से किसे स्वतः कृषि मिट्टी कहा जाता है? देखिए स्वतः कृषि मिट्टी कहा जाता है काली मिट्टी को, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। देखिए काली मिट्टी में होता क्या है कि इसमें तीव्र जल धारण मतलब वाटर एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी भी है वो भी ज़्यादा होती है। और जब ये भींग जाती है मतलब वाटर बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब कर लेती है और उसके बाद जब ये सूख जाता है तो उसे हम लोग कह सकते हैं कि उसमें क्या हो जाता है, दरार पड़ जाता है, बड़े बड़े छिद्र हो जाते हैं, दरार पड़ जाते हैं और इसीलिए इसको स्वतः जुताई वाली मिट्टी कहा जाता है। क्लियर है। काली मिट्टी से एक और चीज़ याद रखिएगा, काली मिट्टी को रेगुर मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है और इसका जो काला रंग होता है वो टिटेनीफेरस मैग्नेटाइट के कारण होता है। तो ये चीज़ याद रखिएगा किसके कारण इसका काला रंग होता है, तो वो है टिटेनीफेरस मैग्नेटाइट के कारण इसका काला रंग होता है। काली मिट्टी की अगर और बात करते हैं तो काली मिट्टी से याद रखिएगा इसमें आयरन, चूना, एल्युमिनियम और मैग्नीशियम की बहुलता पाई जाती है। ठीक है। साथ ही साथ अगर हम जलोढ़ मिट्टी की बात करते हैं तो जलोढ़ मिट्टी से याद रखिएगा इसमें पोटास की बहुलता होती है और भारत के लगभग 22% क्षेत्रफल पर यह मिट्टी पाई जाती है। लेटेराइट मिट्टी की बात करते हैं तो लेटेराइट मिट्टी से याद रखिएगा इसमें आयरन और सिलिका की बहुलता पाया जाता है और लाल मिट्टी से याद रखिएगा इसमें भी सिलिका और आयरन की बहुलता पाई जाती है और इसका जो लाल रंग होता है वो लौह ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eight. Question number eight कह रहा है सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए। तो कॉफी को देखिए अगर सुमेलित कीजिएगा तो कॉफी बोर्ड है बेंगलुरु में। रबर बोर्ड की अगर बात करते हैं तो रबर बोर्ड है कोट्टायम जो कि केरल में है। और तंबाकू चाय बोर्ड की अगर बात करते हैं तो चाय बोर्ड कोलकाता में है। और तंबाकू बोर्ड की बात करते हैं तो ये गुंटूर में है, गुंटूर जो है वो आंध्र प्रदेश में है।
क्लियर है? चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन। क्वेश्चन नंबर नाइन कह रहा है स्वर्णिम चतुर्भुज क्या है? तो स्वर्णिम चतुर्भुज क्या है? ये एक राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना है, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना, ठीक है। इसकी शुरुआत 2001 में किया गया था और इसी के माध्यम से देश के चार प्रमुख नगर दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता को सड़क मार्ग के द्वारा जोड़ी गई थी। इसकी जो कुल लंबाई है स्वर्णिम चतुर्भुज की वो है पाँच हजार आठ सौ छियालीस किलोमीटर। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर टेन। क्वेश्चन नंबर टेन कह रहा है जिस अक्षांश पर वार्षिक तापांतर न्यूनतम होता है क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है भूमध्य रेखा। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा भूमध्य रेखा पर, भूमध्य रेखा पर वार्षिक तापांतर जो होता है वो क्या होता है? न्यूनतम होता है। तापांतर का मतलब आप लोगों को भी पता होगा क्या होता है, टेम्परेचर डिफरेंस को हम लोग तापांतर कहते हैं। टेम्परेचर में, तापमान में जो अंतर होता है उसी को हम लोग तापांतर कहते हैं। अगर हम भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा की बात करते हैं तो इस पर जो वार्षिक तापांतर होता है वो सबसे कम पाई जाती है। क्यों? क्योंकि यहाँ मतलब मान लीजिए कि पूरे वर्ष, पूरे वर्ष इसमें यहाँ क्या होती है, जो सूर्य की किरणें होती है वो लंबवत पड़ती है और इसके कारण वहाँ का जो तापमान होता है उसमें ज़्यादा अंतर नहीं आता है। क्लियर है? चलिए अगर हम बात कर्क रेखा की करते हैं तो कर्क रेखा से याद रखिएगा, कर्क रेखा पर 21 जून को सूर्य की जो कर्क रेखा पर क्या होता है, लंब लंबवत होता है और इसे क्या कहा जाता है, कर्क संक्रांति कहते हैं। और उत्तरी गोलार्ध का यह सबसे बड़ा दिन होता है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 11। क्वेश्चन नंबर 11 कह रहा है संसार का सर्वाधिक जनसंख्या वाला मरुस्थल है। तो संसार का जो सर्वाधिक जनसंख्या वाला मरुस्थल है वो है थार मरुस्थल। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्लियर है? अगर हम बात करते हैं थार मरुस्थल की विस्तार की, तो ये उत्तरी पश्चिमी भारत और पाकिस्तान में इसका विस्तार है। उत्तरी पश्चिम, उत्तर पश्चिमी भारत और पाकिस्तान में इसका विस्तार है। ठीक है, अगर हम सहारा की बात करते हैं तो सहारा से याद रखिएगा ये क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा मरुस्थल है। गोबी मरुस्थल की बात करते हैं तो इसका जो विस्तार है वो मंगोलिया और चीन में है। और कालाहारी मरुस्थल की बात करते हैं तो इसका जो विस्तार है वो बोत्सवाना में है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कह रहा है निम्नलिखित महाद्वीपों में किसके किसमें कोई स्थल रुद्ध देश नहीं है। स्थल रुद्ध देश होता क्या है? स्थल रुद्ध देश का सिंपल सा मतलब है कि एक ऐसा देश जो चारों ओर से सिर्फ स्थल से घिरा हो, उसी को हम लोग स्थल रुद्ध देश कहते हैं। मतलब वह देश जिसकी सभी सीमाएं या फिर तट रेखा सिर्फ स्थल से या फिर किसी बंद सागर से मिलती है, उसी को हम लोग स्थल रुद्ध देश कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उत्तरी अमेरिका। उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में कोई भी स्थल रुद्ध देश नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन। क्वेश्चन नंबर थर्टीन कह रहा है तुर्की टर्की किनके मध्य स्थित है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, तुर्की जो है वो काला सागर और भूमध्य सागर के बीच स्थित है। क्लियर है? काला सागर और भूमध्य सागर जो है वो तुर्की की क्रमशः उत्तर और दक्षिण राजनीतिक सीमा का निर्धारण करती है। तुर्की से याद रखिएगा, तुर्की जो है यूरेशिया में स्थित एक देश है जिसकी राजधानी यानी कैपिटल जो है वो अंकारा है। क्लियर है? और तुर्की से एक और चीज याद रखिएगा, यह दुनिया का एक अकेला मुस्लिम बहुमत वाला देश है जो धर्मनिरपेक्ष राज्य है या धर्मनिरपेक्ष देश है तुर्की। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन।
क्वेश्चन नंबर 14 कह रहा है बिहार का जिला किस, बिहार का जिला जिसकी सीमा उत्तर प्रदेश और झारखंड दोनों को स्पर्श करती है वो कौन सा है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, रोहतास जो है वो उत्तर प्रदेश और झारखंड दोनों को स्पर्श करता है। रोहतास से एक और चीज याद रखिएगा जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है कि बिहार में सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला भी कौन सा है, रोहतास ही है। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर 15 कह रहा है भारत वन रिपोर्ट 2019 के अनुसार वनावरण में सर्वाधिक वृद्धि करने वाले तीन राज्य कौन से हैं? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A, Karnataka, Andhra Pradesh और केरल जो है वो वनावरण में सर्वाधिक वृद्धि करने वाला तीन राज्य है। ठीक है, अगर लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन पूछ दे कि उन्नीस सौ दो हज़ार उन्नीस के वन रिपोर्ट के अनुसार सबसे ज्यादा वन कहाँ है, तो सबसे ज्यादा वन है एमपी में और दूसरे नंबर पर है अरुणाचल प्रदेश। ठीक है, लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन पूछ दे कि भूमि के हिस्से का सबसे ज्यादा वन किस राज्य में है, तब आंसर हो जाएगा मिजोरम। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 कह रहा है राष्ट्र ध्वज संबंधित तदर्थ समिति के अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन थे? तो अध्यक्ष राष्ट्र ध्वज समिति के आपसे पूछ रहा है, तो इसके अध्यक्ष जो, अध्यक्ष जो थे वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। क्लियर है। अगर और ऑप्शंस की बात करते हैं तो डॉक्टर के एम मुंशी की अगर बात करते हैं तो डॉक्टर के एम मुंशी से याद रखिएगा ये कार्य संचालन समिति के अध्यक्ष थे। जीबी मावलंकर से याद रखिएगा यह संविधान सभा के कार्यों के लिए जो समिति बनी थी उसके अध्यक्ष थे। जेबी कृपलानी मौलिक अधिकार उप समिति बनी थी उसके लिए उसके ये अध्यक्ष थे। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन नंबर 17 कह रहा है भारत में पहली बार पोर्टफोलियो प्रणाली कब आरंभ किया गया? तो भारत में जो पहली बार पोर्टफोलियो आरंभ प्रणाली थी वो लॉर्ड केनिंग के द्वारा आरंभ किया गया था। और लॉर्ड केनिंग का कार्यकाल आप लोगों को पता ही होगा कि अठारह सौ छप्पन से लेके अठारह सौ बासठ था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 1859 में पहली बार पोर्टफोलियो प्रणाली प्रारंभ किया गया था। ठीक है, लेकिन इसको मान्यता दिया गया था अठारह सौ इकसठ के भारत परिषद अधिनियम के द्वारा। ठीक है, पोर्टफोलियो प्रणाली आरंभ कर दिया गया था 1859 में, लेकिन इसको जो मान्यता दिया गया था वो 1869 के भारत परिषद अधिनियम के द्वारा मान्यता दिया गया था। ठीक है, लॉर्ड केनिंग से एक चीज यहाँ पे याद रखिएगा, लॉर्ड केनिंग जो था वो ब्रिटिश सम्राट के अधीन नियुक्त भारत का प्रथम, ब्रिटिश सम्राट के अधीन क्या था, नियुक्त भारत का प्रथम वायसराय था। ठीक है, लॉर्ड केनिंग से और चीज याद रखिएगा, डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स मतलब राज विलय की नीति को समाप्त कर दिया था इसने लॉर्ड केनिंग ने। और इसके समय हाईकोर्ट एक्ट पारित हुआ था जिसके द्वारा बंबई, कलकत्ता और मद्रास में एक एक उच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है निम्नलिखित में से किस किस मौलिक अधिकारों का मिलान गलत है। देखिए पहले तो बात कर लेते हैं मौलिक अधिकार की। मौलिक अधिकार की बात करते हैं तो इसको संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है और ये किसमें है, भाग 3 में है और अनुच्छेद 12 से 35 तक इसका विवरण है। क्लियर है। अब अगर हम बात करते हैं समानता का अधिकार, तो समानता का अधिकार है अनुच्छेद 14 से 18, बिल्कुल सही है। स्वतंत्रता के अधिकार की बात करते हैं तो ये 19 से 22, ये भी बिल्कुल सही है।
शोषण के विरुद्ध अधिकार की बात करते हैं तो ये 23 से 25 नहीं है, ये 23 और 24 में इसका वर्णन है। और फिर इसके बाद अगर हम बात करते हैं कि है क्या, तो फिर इसमें है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार आता है, जिसका वर्णन है 25 से लेकर 28 तक। क्या है? धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। और फिर आता है सांस्कृतिक एवं शैक्षणिक अधिकार, जिसका है वर्णन अनुच्छेद 29 से लेकर 30 में। और फिर एक आता है संवैधानिक उपचारों का अधिकार, जो कि है अनुच्छेद 32 में। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 कह रहा है निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन द्वारा दिल्ली और पुडुचेरी संघ राज्य क्षेत्रों की विधानसभाओं के सदस्यों को राष्ट्रपति के निर्वाचन में निर्वाचक मंडल में सम्मिलित किया गया था? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, सत्तर में सेवनटीन संविधान संशोधन की ये बात कर रहा है। सब सत्तरवां संविधान संशोधन हुआ कब था? उन्नीस सौ बानवे में। ठीक है, क्लियर है। चलिए अगर हम बात और ऑप्शंस की कर लेते हैं तो 69 संविधान संशोधन की बात कर रहा है तो ये उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था। और इसके तहत एक चीज़ याद रखिएगा, दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र बनाया गया था उन 69 संविधान संशोधन के द्वारा। अगर 86 संविधान संशोधन की बात करते हैं तो ये 2002 में हुआ था और इसमें ग्यारहवां मौलिक अधिकार 6 से 11 वर्ष तक के बच्चों के लिए अनिवार्य तथा निःशुल्क शिक्षा को सम्मिलित किया गया था। अगर हम 89 संविधान संशोधन की बात करते हैं जो 2003 में हुआ था, इसके तहत अनुसूचित जनजाति के लिए एक पृथक राष्ट्रीय आयोग की स्थापना की व्यवस्था की गई थी। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 20। क्वेश्चन नंबर 20 कह रहा है लोक लेखा समिति में लोकसभा के कितने सदस्य शामिल होते हैं? तो लोक लेखा समिति की यह बात कर रहा है तो लोक लेखा समिति में 15 सदस्य शामिल होते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो हमारा सही आंसर है। जो टोटल लोक लेखा समिति की अगर बात करते हैं तो इसमें 22 सदस्य होते हैं, जिसमें कि 7 सदस्य जो होते हैं वो राज्यसभा से होते हैं और 15 सदस्य जो होते हैं वो लोकसभा से होते हैं। क्लियर है? अगर हम बात करते हैं इनके सदस्य की, तो इनके सदस्य की जो कार्यवाही होती है, मतलब वो सदस्य जो होते हैं वो एक वर्ष के लिए निर्वाचित किए जाते हैं। ठीक है। और लोक लेखा समिति का जो मुख्य कार्य होता है वो ये होता है कि भारत के नियंत्रक और महालेखक जो परीक्षा है, परीक्षक हैं, उनके द्वारा जो दिया गया लेखा परीक्षण संबंधी प्रतिवेदना है उसी की जांच करती है ये लोक लेखा समिति। लोक लेखा समिति से एक चीज याद रखिएगा, इसको प्राकलन समिति की जुड़वा बहन भी कहा जाता है। और जो अपोजिट पार्टी का मतलब ओपोनेंट पार्टी का जो नेता होता है उसी को इसका अध्यक्ष बनाया जाता है। ऐसा रूल नहीं है, लेकिन 1967 की बात करते हैं अगर, तो 1967 से ही एक परंपरा चली आ रही है कि जो समिति का अध्यक्ष होगा वो विपक्ष दल से ही चुना जाता है, क्योंकि 1967 में सबसे पहली बार मीनू मसानी को इसका अध्यक्ष बनाया गया था, जो क्या थी, विपक्ष दल के नेता थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 21। क्वेश्चन नंबर 21 कह रहा है किस वर्ष राज्यसभा का चुनाव लड़ने वाले प्रत्याशी के लिए उस निर्वाचित क्षेत्र या राज्य के निवास प्रमाण पत्र की बाध्यता समाप्त कर दी जाती है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 2003। वर्ष 2003 में राज्यसभा का चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवार के लिए उस निर्वाचन क्षेत्र या राज्य के निवास प्रमाण पत्र की बाध्यता को समाप्त कर दिया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 22। क्वेश्चन नंबर 22 क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर 22 कह रहा है संसद के दोनों सदनों में किसी विषय पर गतिरोध उत्पन्न होने पर संयुक्त अधिवेशन बुलाया जाता है। यह अधिवेशन संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत बुलाया जाता है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद 108 के तहत बुलाया जाता है। और बुलाता कौन है? राष्ट्रपति बुलाता है, लेकिन उसकी अध्यक्षता कौन करेगा? उसकी अध्यक्षता लोकसभा के अध्यक्ष के द्वारा किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23। क्वेश्चन नंबर 23 कह रहा है केंद्र और राज्यों के मध्य विधायी शक्तियों का वितरण संविधान के किस अनुसूची में है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सातवीं अनुसूची में है। ठीक है, अगर हम बात करते हैं केंद्र और राज्यों के मध्य विधायी शक्तियों का वितरण, तो संविधान के भाग 11 में अनुच्छेद 245 से लेकर 255 तक केंद्र और राज्यों के मध्य विधायी संबंधों की चर्चा की गई है। ठीक है, और कौन से अनुसूची में? सातवीं अनुसूची भाग 11 और अनुच्छेद 245 से लेकर 255 के बीच में। अगर हम पांचवीं अनुसूची की बात करते हैं तो पांचवीं अनुसूची में अनुसूचित क्षेत्रों में जो जनजातियों के प्रशासन और नियंत्रण से संबंधित प्रावधान है। अगर छठी अनुसूची की बात करते हैं तो असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम के जनजाति क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में उल्लेख किया गया है। और आठवीं अनुसूची की बात करते हैं तो ये आप लोग इससे भलीभांति परिचित होंगे कि इसमें भारत की 22 भाषाओं का उल्लेख किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 24। क्वेश्चन नंबर 24 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन संघीय सूची का विषय नहीं है? तो संघीय सूची की विषय इसमें कौन नहीं है? तो देखिए छावनी क्षेत्रों में स्थानीय स्वशासन ये तो है, डाकघर बचत बैंक ये भी है, निगम कर ये भी है, कृषि आय पर कर जो है वो संघीय सूची की विषय नहीं है, ये राज्य सूची का विषय है। क्लियर है? देखिए तीन तरह की सूची आप लोग पढ़े होंगे, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। संघ सूची से याद रखिएगा मूलतः इसमें संतानवे विषय थे और अभी इसमें 100 विषय हैं। राज्य सूची में मूलतः छियासठ थे और अभी इकसठ हैं, और समवर्ती सूची में मूलतः सैंतालीस थे और अभी 52 हैं। क्लियर है? संघ सूची से एक चीज याद रखिएगा, संघ सूची में कानून बनाने का अधिकार है वो संसद को प्रदान है, राज्य सूची में कानून विधान कानून बनाने का अधिकार राज्य विधानमंडल को प्राप्त है और समवर्ती सूची में दोनों को प्राप्त है। लेकिन अगर कुछ कंट्रोवर्सी हो जाती है तो जो संसद का कानून है उसे वरीयता दी जाएगी, उसे माना जाएगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन नंबर 25 कह रहा है पंचायती राज संबंधित तिहत्तरवें संविधान संशोधन के अनिवार्य उपबंध निम्न में से कौन से हैं? तो इसको देखिए, अगर हम बात करते हैं पंचायतों में सांसदों और विधायकों को प्रतिनिधित्व देना, तो नहीं, ये नहीं है। दूसरा है मध्य और जिला स्तर पर पंचायत सभापतियों के अप्रत्यक्ष चुनाव, ये है। विघटन होने की स्थिति में छह माह के भीतर नए चुनाव, ये भी है। पिछड़े वर्गों के लिए सीटों का आरक्षण का उपबंध, ये नहीं है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा टू एंड थ्री, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है?
देखिए, अगर हम पंचायती राज की बात करते हैं तो पंचायती राज से याद रखिएगा अनुसूची ग्यारह, तिहत्तरवां संविधान संशोधन, भाग नौ, अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस और सबसे पहले शुरुआत 2 अक्टूबर 1959 को राजस्थान के नागौर जिले से किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 26। क्वेश्चन नंबर 26 कह रहा है एक प्रकाश वर्ष का मान कितना होता है? तो एक प्रकाश वर्ष का जो मान होता है वो होता है nine point four six into ten to the power fifteen metre. तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27। क्वेश्चन नंबर 27 कह रहा है निम्न में से कौन शक्ति का मात्रक नहीं है? तो शक्ति का मात्रक वाट आवर की अगर बात करते हैं तो यही शक्ति के मात्रक नहीं है। वाट शक्ति के मात्रक है, किलोवाट भी शक्ति का मात्रक है और एचपी यानी हॉर्स पावर भी जो है वो क्या है, शक्ति का मात्रक है। आप लोग पढ़े भी होंगे कि वन एचपी बराबर होता है सेवन फोर्टी सिक्स वाट, सात सौ छियालीस वाट होता है एक हॉर्स पावर में। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A, watt hour जो है वो शक्ति का मात्रक नहीं है। वाट हो गया, किलोवाट हो गया, मेगावाट हो गया, हॉर्स पावर हो गया, ये सब क्या है, शक्ति के मात्रक हैं। अगर हम वाट आवर की बात करते हैं तो ये क्या है, ये कार्य का मात्रक है यानी ऊर्जा का मात्रक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28। क्वेश्चन नंबर 28 कह रहा है यदि लोलक घड़ी को उपग्रह पर ले जाया जाए तो क्या होगा। देखिए, अगर हम लोलक घड़ी को उपग्रह पर ले जाते हैं तो वहाँ क्या होता है, उपग्रह पर भारहीनता होती है, मतलब जी का जो मान होता है वो जीरो होता है। अब अगर जी का मान जीरो है तो घड़ी का जो आवर्तकाल है वो क्या हो जाएगा, अनंत हो जाएगा और इससे क्या होगा, जो उपग्रह पर जो लोलक घड़ी है वो काम नहीं करेगा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इसका जो आवर्तकाल है वो अनंत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29। क्वेश्चन नंबर 29 कह रहा है बायोस्फीयर रिजर्व शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B, Edward Suess के द्वारा बायोस्फीयर रिजर्व शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया गया था। अगर हम जोसेफ, जोसेफ फोरियार की बात करते हैं तो इनसे याद रखिएगा इन्होंने ग्रीन हाउस गैस की संकल्पना की थी। अगर हम एजी टॉन्सले की करते हैं तो एजी टॉन्सले से याद रखिएगा इन्होंने पारिस्थितिकी तंत्र की संकल्पना की थी। वॉल्टर जी रोजोन से याद रखिएगा इन्होंने जैव विविधता शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किया था। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 30। क्वेश्चन नंबर 30 कह रहा है कि भारत में पहला जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र है। तो भारत में जो पहला जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र है वो है नीलगिरी, और ये वेस्टर्न घाट्स और Nilgiri hill ranges of south India में ये फैला हुआ है। और इसे याद रखिएगा इसको 2012 में यूनेस्को के द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी घोषित कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 31। क्वेश्चन नंबर 31 कह रहा है प्रकाश की चाल किस पर निर्भर करती है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा अपवर्तनांक, मतलब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पर प्रकाश की चाल निर्भर करती है। ठीक है, जितना ज्यादा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अधिक होगा उसमें प्रकाश की चाल उतनी ही कम होगी। क्लियर है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी। आप लोग एक फार्मूला भी पढ़े होंगे, n is equal to C upon में भी। सी यहाँ पे क्या होता है, एन होता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, सी होता है speed of light in vacuum और वी होता है phase velocity of light in medium. Clear है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 32।
क्वेश्चन नंबर 32 कह रहा है चंद्रयान टू को कब प्रक्षेपित किया गया था? तो चंद्रयान टू आप लोगों को पता ही होगा, इसको जो प्रक्षेपित किया गया था वो 22 जुलाई 2019 को किया गया था। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो हमारा सही आंसर है। और इसको प्रक्षेपित किया किससे के द्वारा किया गया था? G S L V M K three D two के द्वारा इसको प्रक्षेपित किया गया था इसरो के द्वारा Satish Dhawan space research centre से। ठीक है, अगर हम जी एस एल वी की बात करते हैं तो जी एस एल वी से याद रखिएगा इसका जो फुल फॉर्म होता है वो होता है जियो साइक्लोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 22 जुलाई 2019 को इसरो के द्वारा सतीश धवन स्पेस सेंटर से प्रक्षेपित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 33। क्वेश्चन नंबर 33 कह रहा है तारे का रंग किस पर निर्भर करता है? तो तारा का जो रंग होता है वो पृष्ठ ताप पर निर्भर करता है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। जिस भी तारे की अगर हम बात करते हैं तो जिस तारे का पृष्ठ ताप अपेक्षाकृत निम्न होता है वो लाल रंग के होते हैं और उच्च पृष्ठ ताप वाले जो तारे होते हैं वो सफेद रंग का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 34। क्वेश्चन नंबर 34 कह रहा है परमाणु की त्रिज्या कितनी होती है? तो परमाणु की त्रिज्या कितनी होती है? परमाणु की त्रिज्या की बात करते हैं तो वो लगभग ten to the power minus ten metre होती है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा सही आंसर होगा। टेन। और अगर हम नाभिक की बात करते हैं तो नाभिक की जो त्रिज्या होती है वो ten to the power minus fifteen metre के बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number thirty five. Question number thirty five कह रहा है इलेक्ट्रॉन एवं नाभिक आपस में किस बल द्वारा बंधे रहते हैं? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अस्थिर वैद्युत बल के द्वारा बंधे रहते हैं, यानी स्टैटिक इलेक्ट्रिक फोर्स के द्वारा बंधे रहते हैं। स्टैटिक इलेक्ट्रिक फोर्स की अगर बात करते हैं तो आप लोगों को पता ही होगा कि जब किसी दो वस्तुओं को आपस में रगड़ने पर किसी दूसरे हल्के वस्तुओं को आकर्षित करने का जो बल उत्पन्न होता है उसी बल को हम लोग अस्थिर वैद्युत बल कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 36। क्वेश्चन नंबर 36 कह रहा है आवर्त सारणी में आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर आयनन ऊर्जा क्या होता है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बढ़ता है। देखिए अगर हम आवर्त सारणी के पीरियोडिक टेबल की बात करते हैं तो आवर्त सारणी के किसी पीरियड में अगर आप लोग बाएं से दाएं चलते हैं तो उसमें क्या होता है, आयजन आयनन ऊर्जा का मान बढ़ जाता है, और किसी अगर एक ही समूह में ऊपर से नीचे उतरते हैं तो आयनन ऊर्जा का मान कम होता है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 37। क्वेश्चन नंबर 37 कह रहा है किस बंधन की क्रियाशीलता सबसे अधिक होती है? तो त्रिबंध बंधन की क्रियाशीलता जो होती है वो सबसे अधिक होती है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो हमारा सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 38। क्वेश्चन नंबर 38 कह रहा है धोबन सोडा का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो धोबन सोडा हम लोग किसको बोलते हैं? सोडियम कार्बोनेट को बोलते हैं। तो N A two C O three जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा option number A sodium carbonate. N A two C O three ten H two O की बात करते हैं तो इसको हम लोग बोलते हैं sodium carbonate decahydrate. N A H C O three की बात करते हैं तो इसको बोला जाता है सोडियम बाइकार्बोनेट और एन ओ एच को बोला जाता है सोडियम हाइड्रोक्साइड। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 39। क्वेश्चन नंबर 39 कह रहा है जर्मन सिल्वर किसका मिश्र धातु है? तो जर्मन सिल्वर में क्या होता है? कॉपर होता है, निकल होता है और जिंक होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number D, copper, zinc और निकल। लगभग 60% पास कॉपर होता है, 20% निकल, 20% निकल होता है जर्मन सिल्वर में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 40। क्वेश्चन नंबर 40 कह रहा है जीवधारियों का पांच जगत वर्गीकरण किसने किया है? पांच जगत वर्गीकरण मतलब पांच वर्गों में वर्गीकृत किया गया था। वो पांच वर्ग है मोनेरा, प्रोटिस्टा, पादप, कवक और जंतु। क्लियर है। और इसने किया किसने था? 1969 में व्हाइट टेकर किया था। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 41। क्वेश्चन नंबर 41 कह रहा है कोशिका भित्ति किसकी बनी हुई होती है? देखिए कोशिका भित्ति की अगर हम लोग बात करते हैं तो कोशिका भित्ति होता क्या है? जो भी जीवाणु, अगर हम जीवाणु या वनस्पति दोनों की बात करते हैं तो जीवाणु और वनस्पति कोशिकाओं में कोशिका झिल्ली के बाहर एक निर्जीव पारगम्य तथा मोटी दीवार वाली परत पाई जाती है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? कोशिका भित्ति बोलते हैं। और ये जो मेनली होता है वो सेलुलोज का बना होता है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो हमारा सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 42 कह रहा है जीव द्रव में किसका प्रतिशत सबसे ज्यादा होता है? देखिए पहले तो बात कर लेते हैं जीव द्रव की। तो जीव द्रव में सबसे ज्यादा तो ऑक्सीजन होता है, अप्रॉक्स 75 टू 76% के बराबर। तो ऑक्सीजन यानी ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा सही आंसर है। एक चीज इससे याद रखिएगा कि जीव द्रव जो होता क्या है, कोशिका में कोई भी कोशिका की जो कोशिका झिल्ली होती है उसके अंदर जो संपूर्ण पदार्थ है उसी को हम लोग जीव द्रव कहते हैं। एक चीज जीव द्रव से याद रखिएगा, एक नाम आपने सुना होगा मैक्स शुल्ज। मैक्स शुल्ज जो थे वो 1861 में जीव द्रव सिद्धांत को प्रतिपादित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 43। क्वेश्चन नंबर 43 कह रहा है प्रोटीन संश्लेषण को कौन नियंत्रित करता है? तो प्रोटीन संश्लेषण को नियंत्रित करता है डीएनए यानी डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड के द्वारा किया जाता है। डीएनए की अगर बात करते हैं तो ये सभी अनुवांशिक क्रियाओं का संचालन करता है और जीन जो होता है वो इसकी इकाई होती है और यह प्रोटीन संश्लेषण को नियंत्रित करता है। क्वेश्चन नंबर 44 कह रहा है निम्न में से किस शैवाल का प्रयोग अंतरिक्ष यात्री अपने भोजन के रूप में करते हैं? तो ये अंतरिक्ष यात्री अपने भोजन के रूप में किसका प्रयोग करते हैं? कैलोरेला के हो। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 45, देखिए अब यहाँ से मैथ्स का क्वेश्चन है, मैथ्स और रीजनिंग के भी क्वेश्चन बीच में आ रहे हैं। मैं आपको ओवरव्यू देता चला जाऊंगा, आप लोग इसे बना लीजिएगा। आशा करता हूं कि आप लोगों से बन जाएगा। अगर नहीं बनेगा तो आप मेरे से कमेंट में करके कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उसको फिर और डिटेल में आप लोगों को बता दूंगा। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 45 की। क्वेश्चन नंबर 45 देखिए क्या कह रहा है, एक व्यक्ति को अपनी यात्रा में सात घंटा बीस मिनट लगते हैं। यदि वह एक तिहाई यात्रा साठ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से करता है तथा शेष यात्रा पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से करता है तो उसने कुल कितनी दूरी तय की है? देखिए मान लीजिए कि उसने टोटल डिस्टेंस कवर किया है एक्स किलोमीटर, क्लियर है। अब x का कितना पार्ट, एक तिहाई पार्ट, यानी x बटा तीन जो डिस्टेंस है वो तो किया है वो 60 किलोमीटर के स्पीड से, और प्लस में x में से अगर x बटा तीन माइनस कर दीजिएगा तब बचेगा टू एक्स बाई थ्री। तो टू एक्स बाई थ्री जो डिस्टेंस है वो वो कवर किया है 45 किलोमीटर के डिस्टेंस से, और उसको इसके बराबर दोनों के बराबर टाइम कितना लगा, सात घंटा बीस मिनट, जिसको कि आप लोग लिख सकते हैं ट्वेंटी टू बाई थ्री। अब इसको अगर आप सॉल्व कर दीजिएगा तो यहाँ से x की वैल्यू आ जाएगी 360 किलोमीटर, और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 360 किलोमीटर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number forty six. Question number forty six देखिए क्या कह रहा है, ए बी और सी की आयु three ratio four ratio five है, यदि उनकी औसत आयु की औसत ट्वेंटी फोर है, आयु का औसत अगर ट्वेंटी फोर है तो टोटल कितना हो जाएगा, टोटल हो जाएगा ट्वेंटी फोर इंटू में थ्री यानी सेवेंटी टू, और सेवेंटी टू किसके बराबर हो जाएगा, फाइव और फोर और थ्री, मतलब फाइव और नाइन और थ्री ट्वेल्व, ट्वेल्व रेशियो के बराबर हो जाएगा सेवेंटी टू। तो एक रेशियो की यहाँ से वैल्यू आ जाएगी कितना, एक रेशियो की वैल्यू आ जाएगी सिक्स। अगर एक रेशियो की वैल्यू सिक्स आ जाएगी यानी ए की वैल्यू, ए की आयु हो जाएगी एटीन, बी का हो जाएगा ट्वेंटी फोर और सी का हो जाएगा थर्टी। तो जिसका भी पूछ रहा है, पूछ क्या रहा है, बी और सी का, तो बी और सी का पूछ रहा है यानी ट्वेंटी फोर प्लस में थर्टी पूछ रहा है यानी फिफ्टी फोर। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number forty seven. Question number forty seven कह रहा है कि अड़तालीस रुपये प्रति किलोग्राम मूल्य वाली साठ किलोग्राम चीनी में पचपन प्रति किलोग्राम वाली कितनी चीनी मिलाई जाए ताकि मिश्रित चीनी का मूल्य जो है वो बावन दशमलव पाँच जीरो रुपये प्रति किलोग्राम हो जाए। तो देखिए ये मिक्सचर एंड एलिगेशन आप लोग मैथ्स में एक चैप्टर पढ़े होंगे, यहाँ कुछ नहीं करना है, यहाँ फोर्टी एट होगा, मिक्सचर एंड एलिगेशन से ये आसान से बन जाएगा, यहाँ पचपन हो जाएगा, यहाँ fifty two point five zero हो जाएगा। यहाँ अगर आप एलिगेशन लगा दीजिए तो क्या हो जाएगा, यहाँ टू पॉइंट फाइव जीरो होगा और यहाँ फोर पॉइंट फाइव जीरो होगा। अब इन दोनों को रेशियो में निकालिएगा अगर, मतलब टू पॉइंट फाइव जीरो रेशियो में फोर पॉइंट फाइव जीरो, तो इसको अगर आप लिख सकते हैं फाइव रेशियो नाइन। अब यही आ, कितना दिया हुआ है साठ किलोग्राम, तो सिक्सटी अपॉन में फाइव इंटू में नाइन, तो इसको सॉल्व कीजिएगा तो आ जाएगा आंसर वन जीरो एट के जी, यानी option number D. Next question है question number forty eight. Question number forty eight कह रहा है साधारण ब्याज के किस वार्षिक दर से कोई धनराशि बारह वर्ष में स्वयं की दोगुनी हो जाती है। देखिए स्वयं की दुगनी हो जाने का मतलब क्या है, कोई भी चीज़ अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है, ये लॉजिक से बनाइए, बड़ा आसान से बनेगा क्वेश्चन। हंड्रेड परसेंट होता है और डबल होने का मतलब उसमें हंड्रेड परसेंट और ऐड हो जाना। तो यहाँ बारह दिया हुआ है और बारह को हंड्रेड परसेंट बनाने के लिए क्या करना होगा, हंड्रेड को डिवाइड कर दीजिए बारह से, तो आंसर आ जाएगा कितना, आंसर आ जाएगा twenty five by three percent, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number forty nine. Question number forty nine कह रहा है एक समांतर चतुर्भुज समानांतर चतुर्भुज का आधार उसकी ऊंचाई से दुगना है, यदि क्षेत्रफल सेवेंटी टू वर्ग सेंटीमीटर है तो उसकी आधार तथा ऊंचाई बताइए। देखिए समानांतर क्षेत्रफल के चतुर्भुज के अगर क्षेत्रफल की बात करते हैं तो उसका जो क्षेत्रफल होता है वो क्या होता है, आधार इंटू में ऊंचाई होता है। आधार इंटू में अगर ऊंचाई की अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ ऊंचाई को अगर हम लोग एक्स मान लेते हैं, ठीक है, ऊंचाई को अगर हम लोग एक्स मानेंगे तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आधार कितना हो जाएगा, आधार टू एक्स हो जाएगा, और फिर x इंटू में two x is equal to question में क्या दिया हुआ है सेवेंटी टू, तो यानी two x square is equal to seventy two हो जाएगा। तो यहाँ से x square is equal to thirty six, यानी एक्स इज इक्वल टू हो जाएगा सिक्स। अब एक्स जब सिक्स है तो ऊंचाई कितना हो गया, सिक्स हो गया, और आधार कितना हो गया, ट्वेल्व हो गया। तो आधार और ऊंचाई पूछ रहा है तो ट्वेल्व और सिक्स यानी ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी कह रहा है एक आयताकार पार्क की लंबाई, एक कोई रेक्टेंगुलर पार्क है उसकी लंबाई नाइन्टी मीटर दिया हुआ है और चौड़ाई सिक्सटी मीटर दिया हुआ है और इसके अंदर चारों ओर पाँच मीटर चौड़ा रास्ता बनाना है। तो इस रास्ते पर पंद्रह रुपये प्रति वर्ग किलोमीटर की दर से रोडी बिछाने का खर्च कितना होगा। देखिए ये दिया हुआ है कि एक रेक्टेंगुलर कोई पार्क है, मान लेते हैं कि ये एक रेक्टेंगुलर क्या है, पार्क है, और इसकी लंबाई है नाइनटीन नाइन्टी मीटर और चौड़ाई है सिक्सटी मीटर, ठीक है। इसके अंदर मतलब ऐसा कुछ है पाँच मीटर चौड़ा रास्ता बनाना है, मतलब ये वाला जो रास्ता होगा ये जो होगा ये चारों पाँच पाँच मीटर होगा। तो इसकी लेंथ कितनी हो जाएगी, इसकी अगर हम बात करते हैं ये चौड़ाई निकालेंगे तो कितना होगा, सिक्सटी माइनस फाइव ऊपर वाला फाइव नीचे वाला मतलब टेन, तो यानी बचेगा फिफ्टी, और ऊपर वाले अगर निकालना है मतलब इसकी निकालना है तो ये नाइन्टी में से टेन फाइव इधर वाला माइनस करेंगे और फाइव यहाँ वाला माइनस करेंगे तो नाइन्टी माइनस टेन यानी एट्टी निकल जाएगा। तो पहले नाइन्टी इंटू में सिक्सटी करेंगे मतलब पूरे रेक्टेंगुलर पार्क का एरिया निकालेंगे तो कितना निकल जाएगा फिफ्टी फोर हंड्रेड, और फिर दूसरे रास्ता को हटा के निकालेंगे यानी फिफ्टी इंटू में एट्टी करेंगे, यहाँ फिफ्टी हो जाएगा और यहाँ एट्टी हो जाएगा, तो फिफ्टी इंटू में एट्टी करेंगे तब हो जाएगा कितना फोर थाउजेंड। अब फोर थाउजेंड को फिफ्टी फोर में से माइनस कर देंगे तो ये जो रास्ता है उसका एरिया निकल जाएगा, तो रास्ते का एरिया हो जाएगा फोर्टीन हंड्रेड वर्ग सेंटीमीटर, मतलब फोर्टीन हंड्रेड सेंटीमीटर स्क्वायर। अब इसको पंद्रह रुपये पर वर्ग मीटर के हिसाब से खर्च है तो फोर्टीन हंड्रेड को फिफ्टीन से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो आपका आंसर आ जाएगा ट्वेंटी वन थाउजेंड। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर fifty one. Question number fifty one कह रहा है एक बेलनाकार टंकी की धारिता one eight four eight metre cube है तथा इसका व्यास जो है वो फोर्टीन मीटर है, तो टंकी की गहराई ज्ञात कीजिए। देखिए बेलनाकार टंकी की धारिता की आप लोग एक फार्मूला पढ़े होंगे पाई आर स्क्वायर एच पढ़े। अब इसी पाई आर स्क्वायर एच के बराबर दिया हुआ है क्या eighteen one eight four eight metre cube. अब पाई की वैल्यू आप लोगों को पता ही है twenty two by seven, R की वैल्यू कितनी है, व्यास दिया हुआ है मतलब डायमीटर दिया है फोर्टीन, तो यहाँ से रेडियस निकल जाएगा सेवन, तो यहाँ से आर स्क्वायर है तो सेवन इंटू सेवन और एच के जगह पर एच ही लिख दीजिए और is equal to eighteen four one eight four eight लिख दीजिए। अब यहाँ से इसको अगर आप सॉल्व कीजिएगा तो यहाँ से एच की वैल्यू निकल के आ जाएगी, और जब एच की वैल्यू निकल के आएगी यहाँ से तो एच की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एच की वैल्यू आ जाएगी ट्वेल्व मीटर, यानी ऑप्शन नंबर बी जो है वो हमारा सही आंसर होगा। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 52। क्वेश्चन नंबर 52 कह रहा है एक द्विघात कोई समीकरण दिया हुआ है उसका डिस्क्रिमिनेंट निकालना है। तो डिस्क्रिमिनेंट निकालने का आप लोग फार्मूला भी पढ़े होंगे कि डी बराबर क्या होता है, डी बराबर होता है B square minus four A C, D बराबर होता है B square minus four A C होता है। अब बी के जगह पे आप क्या रखिएगा, बी के जगह अगर हम लोग बात करते हैं तो बी के जगह माइनस थ्री रखेंगे हम लोग, तो यानी होगा माइनस थ्री का स्क्वायर, ठीक है, और फोर और इंटू में ए के जगह पे क्या रखेंगे टू और सी के जगह पे माइनस ट्वेल्व। अब यहाँ से अगर आप इसको सॉल्व कर दीजिएगा तो वैल्यू आ जाएगी वन जीरो फाइव, यानी इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 53। क्वेश्चन नंबर 53 की बात करते हैं तो दिया हुआ है sec theta plus tan theta is equal to x, तो साइन थीटा का मान ज्ञात करने कह रहा है। देखिए सेक थीटा, इस क्वेश्चन को थोड़ा सा सॉल्व कीजिए, बड़ा आराम से बन जाएगा। दिया हुआ है सेक थीटा प्लस में tan theta is equal to x, clear है। अब सेक थीटा को हम लोग क्या लिख सकते हैं, वन अपॉन में कॉस थीटा, और tan थीटा को क्या लिख सकते हैं, साइन थीटा अपॉन में cos theta is equal to x. अब क्या कीजिए कि दोनों साइड इस देखिए इसको एलसीएम ले लीजिए, कॉस थीटा और कॉस थीटा को अगर आप एलसीएम ले लीजिएगा तब हो जाएगा कॉस थीटा, और ऊपर हम लोग क्या लिख सकते हैं, one plus sine theta is equal to x. अब दोनों साइड स्क्वायर कर दीजिए, जब अगर आप दोनों साइड स्क्वायर कर दीजिएगा तब निकल के आ जाएगा x square is equal to one plus sine theta upon में कॉस स्क्वायर थीटा। ये वन प्लस साइन थीटा का स्क्वायर हो जाएगा और नीचे आ जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा, क्लियर है। अब ये वन प्लस साइन थीटा का स्क्वायर और कॉस स्क्वायर थीटा को हम लोग क्या लिख सकते हैं, one minus sine square theta लिख सकते हैं, is equal to x square हो जाएगा। अब फिर अगर आप इसको आगे सॉल्व कर दीजिए, मतलब वन प्लस साइन थीटा का स्क्वायर और नीचे हो जाएगा वन प्लस साइन थीटा और वन माइनस साइन थीटा। अब एक ऊपर नीचे कैंसिल हो जाएगा, तब जाके बचेगा आप लोगों के पास वन प्लस साइन थीटा और अब नीचे बचेगा one minus sine theta is equal to x square. फिर हम लोग इसको लिख सकते हैं one plus sine theta is equal to x square minus x square sine theta. तो यहाँ से साइन थीटा की जब आप लोग वैल्यू निकालिएगा तब आपका वैल्यू निकल के आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस वन और एक्स स्क्वायर प्लस वन, यानी ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 54। क्वेश्चन नंबर 54 कह रहा है दिन के एक निश्चित समय पर एक स्तंभ तथा उसकी ऊंचाई की परछाई की लंबाई और ऊंचाइयों का अनुपात क्रमशः one ratio under root three है, तो उस समय सूर्य का उन्नयन कोण का मान क्या है। देखिए अगर हम बात लोग करते हैं तो इसका डायग्राम कुछ ऐसा बन के आएगा, यहाँ हो जाएगा ए बी और सी, तो ये हो जाएगा वन, ये हो जाएगा अंडर रूट थ्री, और यही जो एंगल है थीटा यानी उन्नयन कोण आपको मानना होगा। क्यों? क्योंकि ए बी जो है वो क्या है, मान लीजिए कि ये स्तंभ है और स्तंभ की छाया क्या हो गई, बी सी हो गई, तो यही आपको हाइट जो है वो आपको निकालना है। तो ये थीटा का मान आपको लोगों को निकालना है। तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, tan थीटा बराबर लिख सकते हैं ए बी अपॉन में बी सी, और ए बी क्या है, ए बी वन है और बी सी कितना है, वन बाई रूट थ्री, तो वन बाई रूट थ्री कितना हो जाएगा, टेन थर्टी का मान होगा, तो थर्टी डिग्री आंसर हो जाएगा option number A. Next question हमारा question number 55। Question number 55 कह रहा है दी गई आकृति में एक वृत्त का केंद्र जीरो है तथा एबीसी एक समबाहु त्रिभुज है। देखिए तो एबीसी अगर समबाहु त्रिभुज है तो ये वाला भी एंगल 60 डिग्री, ये एंगल भी 60 डिग्री और ये एंगल भी कितना हो जाएगा 60 डिग्री। तो ये एंगल जैसे ही 60 डिग्री होगा इसको हम लोग 120 डिग्री बोल सकते हैं। अब जब ये 120 डिग्री होगा तो यही एंगल का हाफ पूछ रहा है तो 120 डिग्री का हाफ कर दीजिएगा, तब आंसर आ जाएगा 60 डिग्री, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा सही आंसर होगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 56। क्वेश्चन नंबर 56 कह रहा है कि कुछ कोड में एफ को ऐसे लिखा हुआ है तो एल एच आर एक्स को क्या लिखेंगे। देखिए कुछ है नहीं, एफ जे यू एल है, इसको लिख क्या दिया है बी ओ क्यू क्यू, किया कुछ नहीं है, पहले वाले में प्लस माइनस फोर, फिर प्लस फाइव, फिर माइनस फोर और फिर प्लस फाइव, मतलब माइनस फोर प्लस फाइव का इसमें सीक्वेंस चल रहा है। इसी तरह से अगर आप एल में माइनस फोर कर दीजिएगा तो एच आ जाएगा, एच में अगर आप प्लस फाइव कर दीजिएगा तो एम आ जाएगा, आर में अगर माइनस फोर कर देते हैं तो एन आ जाएगा, और एक्स में अगर प्लस फाइव कर देते हैं तो सी आ जाएगा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा एच एम एन सी, यानी option number D. Next question है क्वेश्चन नंबर 57। क्वेश्चन नंबर 57 कह रहा है ये आपको बीच में साइन बैठाना है कि किसके बराबर हो जाए, तो आप बी वाला जो सिंबल है वो बैठा दीजिएगा तो आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 58। क्वेश्चन नंबर 58 कह रहा है निम्नलिखित में से उसे चुनिए जो अन्य तीनों विकल्प से भिन्न है। तो देखिए बी, सी और डी में कोई वॉवल का यूज नहीं हुआ है, वॉवल का यूज नहीं हुआ है, लेकिन ए में वॉवल का यूज हुआ है, ए ई आई ओ यू, यहाँ ओ का यूज है, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 59। क्वेश्चन नंबर 59 कह रहा है यदि बच्चों की एक पंक्ति में जो उत्तर की ओर मुख करके खड़ा है, भारत जो है वो दाएं सिरे से ग्यारहवां है तथा समीर के दाएं तीसरा है और तथा समीर बाएं से बारहवां है, तो पंक्ति में कुल कितने बच्चे हैं। देखिए एक चीज़ याद रखिएगा, पंक्ति में अगर टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स निकालने होंगे या कुछ भी कोई पंक्ति में टोटल निकालना होगा तो एक ही इंसान का लेफ्ट और राइट दोनों से क्या दिया हुआ होना चाहिए, उसकी रैंकिंग दी हुई होनी चाहिए। यहाँ अगर हम बात करते हैं समीर की, तो समीर की बाएँ से तो पंद्रहवां दिया हुआ है लेकिन दाएँ से नहीं दिया हुआ है, तो दाएँ से भारत का ग्यारह दिया हुआ है और समीर का तीसरा दिया हुआ है, यानी समीर जो है वो भगत के तीसरे है, यानी समीर जो है वो 11 प्लस थ्री यानी 14 नंबर पे है। तो अब हमें समीर के दाएं से भी पता चल गया और बाएं से भी पता चल गया। अब दोनों को ऐड कर देंगे, मतलब 14 और 15 को, और एक माइनस कर देंगे तो हमारा टोटल निकल के आ जाएगा 28। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 60। क्वेश्चन नंबर 60 कह रहा है, एक्स कहता है कि अगर एक्स कहता है बाई से, अगर मैं तुम्हारे पिता का बेटा हूँ, कौन कह रहा है? एक्स कह रहा है, बाई से कह रहा है कि मैं तुम्हारे पिता का बेटा हूँ, तो बाई के पिता का बेटा उसका क्या होगा, या तो भाई होगा या तो बहन होगी। तो और फिर कहता है तुम मेरे भाई भी नहीं हो, तो क्या है, बहन है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 61। क्वेश्चन नंबर 61 कह रहा है उत्तर दिशा की मुंह किए हुए बैठे एक पंक्ति में कितने लोग बैठे हुए हैं, हम्म, एक पंक्ति में बैठे हैं, ठीक है, उत्तर दिशा की ओर मुंह किए हुए। एक पड़ोसी है, ए पड़ोसी है बी और डी का। देखिए तो ए पड़ोसी है किसका, बी और डी का, मतलब बी और डी यहाँ बैठ सकता है या बी और डी यहाँ बैठ सकता है। ई पड़ोसी है सी और एफ का, तो ई सी और एफ या तो इधर होगा या सी और एफ इधर होगा। और डी पड़ोसी है सी का, तो डी के बगल में सी बैठेगा, या तो सी इधर बैठेगा या तो सी इधर बैठेगा। तब ए और ई के मध्य कितने सदस्य हैं, ए और ई के मध्य सदस्य की अगर बात करते हैं तो देखिए यहाँ दो ही कंडीशन हो सकता है। पहला कंडीशन है B A D C E F और दूसरा कंडीशन हो सकता है F E C D A B. और दोनों के केस में ए और ई के बीच की बात कर रहा है, तो दोनों केस में ए और ई के बीच में दो लोग बैठे हैं, तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा टू, यानी ऑप्शन नंबर ए।
क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 62। क्वेश्चन नंबर 62 कह रहा है किस वृक्ष को पारिस्थितिकी आतंकवादी कहा जाता है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यूकोलिप्टस। क्यों? क्योंकि यूकोलिप्टस में ऐसा माना जाता है या ऐसा होता है कि यूकोलिप्टस जो है वो अन्य किसी प्लांट यानी पौधे के कंपेरिजन में जो दूसरे पेड़ों हैं उनके कंपेरिजन में यूकोलिप्टस जो है वो तीन गुना पानी एब्जॉर्ब करता है पृथ्वी से, तो इसीलिए यूकोलिप्टस को क्या कहा जाता है? पारिस्थितिकी आतंकवादी कहा जाता है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 63। क्वेश्चन नंबर 63 कह रहा है वैश्विक तापमान यानी ग्लोबल वार्मिंग शब्द का प्रयोग तापमान वृद्धि के लिए सर्वप्रथम किसने किया था? तो ग्लोबल वार्मिंग का किसने किया था? बॉलेस बोयकर, यानी ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगर हम जोसेफ फोरियर की बात करते हैं तो जोसेफ फोरियर से याद रखिएगा इन्होंने ग्रीन हाउस गैस का सर्वप्रथम प्रयोग किया था। वाल्टर जी रोजन की अगर हम लोग बात करते हैं तो इन्होंने जैव विविधता का किया था, और ऑन्स्टेंट हैकल की बात करते हैं तो इन्होंने इकोलॉजी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किया था। क्वेश्चन नंबर 64 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन परजीवी का उदाहरण है? तो अगर हम लोग परजीवी की बात करते हैं तो देखिए अमरबेल भी परजीवी है, लोथरेंस भी परजीवी है, ओरोबैका भी परजीवी है, यानी ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी जो है वो परजीवी का उदाहरण है। क्वेश्चन नंबर 65 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन ग्रीन हाउस गैस का घटक नहीं है? ग्रीन हाउस गैस की बात करते हैं हम लोग तो देखिए जल बाष्प है, नाइट्रस ऑक्साइड है, ओजोन है, लेकिन सल्फर डाइऑक्साइड नहीं है, यानी ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ग्रीन हाउस गैस के जो कुछ घटक हैं वो हैं जल बाष्प, C O two, C H four, C S, C F C यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन, एन टू ओ, और ये सारे चीज़ क्या है, ग्रीन हाउस गैस के घटक हैं। क्वेश्चन नंबर 66 कह रहा है भारतीय रेलवे की घोषणा के अनुसार किस देश के साथ पहली बार बौद्ध सर्किट ट्रेन चलाई जाएगी? देखिए चलाई गई, अब ये तो ऑलरेडी चल चुका है, ये अक्टूबर 2019 की बात कर रहा है, अक्टूबर 2019 की ये बात है, और ये जो पहली ट्रेन है वो भारत और नेपाल के बीच चलाया गया था। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। किसके किसके बीच चलाया गया था? भारत और नेपाल के बीच चलाया गया था। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो हमारा सही आंसर होगा। क्लियर है? और ये जनरली ये जो ट्रेन है वो गौतम बुद्ध के जीवन से जुड़े हुए सारे स्थलों की यात्रा करवाएगी, करवाई थी, और ये नई दिल्ली के सफदरगंज रेलवे स्टेशन से स्टार्ट किया गया था। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 67। क्वेश्चन नंबर 67 कह रहा है फीफा 17 महिला विश्व कप 2020 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो फीफा 17 महिला 2020 का आयोजन जो है वो भारत में किया जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो हमारा सही आंसर है। अगर हम लोग बात करते हैं फीफा 17 महिला विश्व कप 2020 की, तो इसका जो आयोजन था वो होना था नवंबर 2020 में, लेकिन नवंबर 2020 से इसको स्थगित कर दिया गया है ड्यू टू कोविड नाइन्टीन। ठीक है, और अब ये कोविड नाइन्टीन के चलते 2020 में ना होकर 2021 में होगा, और 2021 में इसको फरवरी से मार्च के बीच में, 17 फरवरी से लेकर 7 मार्च के बीच में रीशेड्यूल्ड किया गया है। ये फीफा वुमेन्स वर्ल्ड कप का 7वां एडिशन था। अगर हम लोग बात फीफा की करते हैं तो फीफा का इंटर फीफा का जो फुल फॉर्म है वो है international federation of association of football. इसका हेडक्वार्टर जो है वो ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है, और इसके जो अभी तत्कालीन प्रेसिडेंट हैं उनका नाम है जियानी इन्फेंटिनो।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 68। क्वेश्चन नंबर 68 कह रहा है theme climate action for peace के साथ किस तिथि को अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस के रूप में मनाया गया? तो क्लाइमेट एक्शन फॉर पीस के साथ मनाया गया है अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस, और ये कब मनाया जाता है? 21 सितंबर को मनाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो हमारा सही आंसर है। अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस से याद रखिएगा ये 21 दिसंबर को सर्वप्रथम 1981 में मनाना स्टार्ट किया गया है और 1981 से लेकर आज तक अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस मनाया जाता है 21 सितंबर को। ठीक है, 24 अक्टूबर से याद रखिएगा 24 अक्टूबर को मनाया जाता है यूएन डे, 21 अक्टूबर को मनाया जाता है नेशनल पुलिस कॉमेमोरेशन डे और 11 अक्टूबर को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस। क्वेश्चन नंबर 69 कह रहा है पुस्तक द टेस्टामेंट्स की लेखिका है। तो द पुस्तक द टेस्टामेंट्स की लेखिका कौन है? तो मार्गरेट एटवुड जो है वो इसकी लेखिका हैं। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो हमारा सही आंसर है। बॉन्डियन एबेरिस्टो से एक चीज याद रखिएगा, इनकी एक पुस्तक है girls women and other, girl women and other, ये इनकी पुस्तक का एक नाम है। और अरुंधति राय ये भी बहुत प्रसिद्ध लेखिका हैं और इनका जो एक बुक है the God of small things, ये बहुत ज़्यादा प्रचलित बुक है। सबा नकवी की भी याद रखिएगा, इनका भी एक बुक है शेडेड्स ऑफ सैफ्रॉन, ठीक है, shaded of saffron from Vajpayee to Modi, तो ये पुस्तक के लेखक है सबा नकवी। क्वेश्चन नंबर 70 कह रहा है सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए। देखिए ये इसमें जो सीओ है वो किसके साथ मैच करेगा? सीओ जो है वो मैच करेगा सिरदर्द चक्कर आना से। अगर हम लोग बात SO2 की करते हैं तो SO2 मैच करेगा दमा का बढ़ना के साथ, NO की बात करते हैं तो फेफड़े में उत्तेजन के साथ, और फोटोकेमिकल श्वास उत्तेजन और नेत्र के साथ। मतलब ये सामने सामने ही लिखा हुआ है, सुमेलित ही लिखा हुआ है। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 71। क्वेश्चन नंबर 71 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन बिम्स्टेक का सदस्य राष्ट्र नहीं है। बिम्स्टेक की अगर बात करते हैं तो बिम्स्टेक में टोटल 7 राष्ट्र हैं, ठीक है, भारत, भूटान, नेपाल, म्यांमार, बांग्लादेश, श्रीलंका और थाईलैंड। तो ऑप्शन के जो हैं उसके अकॉर्डिंग ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर है, क्योंकि मालदीव नहीं है, म्यांमार भी है, भूटान भी है, थाईलैंड भी है। टोटल 7 देश हैं बिम्स्टेक में। बिम्स्टेक की अगर बात करते हैं तो इसकी स्थापना 6 जून उन्नीस सौ संतानवे को किया गया था और इसका हेडक्वार्टर है ढाका, बांग्लादेश में। बिम्स्टेक की अगर फुल फॉर्म की बात करते हैं तो बिम्स्टेक का फुल फॉर्म होता है Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation. Question number 72 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन प्राथमिक प्रदूषक नहीं है। तो प्राथमिक प्रदूषक कौन नहीं है? O3 जो है वो प्राथमिक प्रदूषण नहीं है, प्रदूषक नहीं है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 73 कह रहा है मानचित्र पर खींची गई वह रेखा जो उन स्थानों को मिलाती है जहां पर समान लवणता पाई जाती है क्या कहलाता है। तो समान लवणता जहां पाई जाती है उसको बोला जाता है आइसोहेलाइन। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा, ठीक है। आइसोहाइट्स की बात करते हैं तो ये किसको मिलाता है? समोच्च रेखा को मिलाता है। आइसोबाथ की बात करते हैं तो ये समगहरी रेखा को मिलाता है और आइसोहाइट्स की बात करते हैं तो ये समवर्षा रेखा कहलाता है।
Question number seventy four, question number seventy four कह रहा है कि भारतीय स्वतंत्रता संग्राम विधेयक कब ब्रिटिश संसद में प्रस्तुत किया गया था? तो भारतीय स्वतंत्रता संग्राम विधेयक की अगर बात करते हैं तो ये चार जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को प्रस्तुत किया गया था। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा, ठीक है। और सोलह जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को फिर क्या हुआ था? सोलह जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को ये हाउस ऑफ लॉर्ड से पारित हो गया था। और अट्ठारह जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को, अट्ठारह जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को इस पर ब्रिटिश सम्राट के हस्ताक्षर भी हो गए थे। और पंद्रह जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को ये हाउस ऑफ कॉमन्स के द्वारा पास कर दिया गया था। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 75। क्वेश्चन नंबर 75 कह रहा है कूट की सहायता से सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए। अगर हम लोग बात करते हैं इंडियन लीग की, तो इंडियन लीग की स्थापना किसके द्वारा? शिशिर कुमार घोष के द्वारा अठारह सौ सत्तावन में किया गया था। तो इंडियन लीग मैच करेगा शिशिर कुमार घोष के द्वारा 1857 में। इंडियन नेशनल सोशल कॉन्फ्रेंस की बात करता है तो इंडियन नेशनल सोशल कॉन्फ्रेंस की स्थापना गोविंद रानाडे के, रानाडे के द्वारा अठारह सौ सतासी ईस्वी में किया गया था। तो ये गोविंद रानाडे, रानाडे के साथ मैच करेगा। क्लियर है? हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की बात करते हैं तो ये सचिन नाथ सान्याल के द्वारा किया गया था 1924 में, तो ये इसके साथ मैच करेगा। और अखिल भारतीय दलित वर्ग संघ डॉक्टर बी आर अंबेडकर के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 76। क्वेश्चन नंबर 76 कह रहा है कि निम्नलिखित में से सूची एक को सूची दो के साथ मिलाइए। युगांत, युगांतर जो है वो किसके साथ? Aurobindo Ghosh. Indian Mirror, Indian Mirror Keshab Chandra Sen. Young India, Young India किसके साथ? महात्मा गांधी। और bar of India independence B D Savarkar, Veer Savarkar के साथ मैच करेगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 77। क्वेश्चन नंबर 77 कह रहा है ग्लिम्पसेज ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री के लेखक कौन थे? तो ग्लिम्पसेज ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री के लेखक थे जवाहरलाल नेहरू। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, इन्होंने एक बड़ी इंपॉर्टेंट पुस्तक भी लिखी है डिस्कवरी ऑफ इंडिया, जो कि ना जाने कितने बार एग्जाम में पूछा गया है। महात्मा गांधी की अगर बात करते हैं तो महात्मा गांधी से याद रखिएगा इन्होंने एक पुस्तक लिखी है हिंद, हिंद स्वराज, सत्य के साथ प्रयोग। अबुल कलाम या आज़ाद से याद रखिएगा ये भारत के पहले शिक्षा मंत्री थे और ये 1923 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे कम उम्र के प्रेसिडेंट भी बनाए गए थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद से याद रखिएगा इनके कुछ इंपॉर्टेंट पुस्तक हैं बापू के कदमों में बाबू, सत्याग्रह एट चंपारण, ये सब जो पुस्तक हैं वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा लिखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 78। क्वेश्चन नंबर 78 कह रहा है सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए। ठीक है, मौलवी अजीमुल्ला ये कुछ विद्रोही नेता हैं, ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की बात कर रहा है और दमनकर्ता बात कर रहा है। तो मौलवी अजीमुल्ला की बात कर रहा है तो इनके जो दमनकर्ता थे वो थे जनरल रेनर्ड। तो ऑप्शन नंबर फोर के साथ ये मैच करेगा। और मौलवी अजीमुल्ला से एक चीज़ और याद रखिएगा, इनका जो विद्रोह क्षेत्र था वो था फतेहपुर। ठीक है, लियाकत अली की बात करते हैं तो लियाकत अली मैच करेगा कर्नल नील द्वारा, तो ये कर्नल नील के द्वारा मैच करेगा। और लियाकत अली का जो विद्रोह केंद्र था वो था इलाहाबाद। रानी लक्ष्मीबाई, रानी लक्ष्मीबाई आप लोगों को पता ही होगा, ये मैच करेगा जनरल ह्यूरोज के द्वारा, तो ये इसके साथ मैच करेगा। और इनका जो विद्रोह क्षेत्र था वो था झांसी ग्वालियर। बेगम हजरत महल, इनका जो विद्रोह क्षेत्र था वो था लखनऊ और इनको दबाया गया था कर्नल कैंपबेल के द्वारा, तो ये इसके साथ मैच करेगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 79। क्वेश्चन नंबर 79 कह रहा है इंडियन होम रूल लीग के दौरान द्वारा आंदोलन दक्षिण भारत में चलाए जाने वाले नेतृत्वकर्ता कौन थे? कूट से सही उत्तर बताइए। तो देखिए दक्षिण भारत की अगर हम लोग बात करते हैं और किसकी बात कर रहा है ये, इंडियन होम रूल लीग की। होम रूल लीग कब स्टार्ट हुआ था? 1916 में स्टार्ट हुआ था, ठीक है। अब देखिए तो ये बाल गंगाधर तिलक हाँ थे, एनी बेसेंट थे, जॉर्ज एंड्रूल थे, बीपी वाडिया नहीं थे। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ए बी और देखिए नहीं 79 क्वेश्चन की अगर बात कर रहे हैं तो बाल गंगाधर तिलक, देखिए एनी बेसेंट थी, दक्षिण भारत की यह बात कर रहा है, ठीक है, और जॉर्ज ऑड्रेल भी थे और बीपी वाडिया भी थे। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सी और डी, बी सी और डी यानी सी हो जाएगा हमारा सही आंसर, ठीक है। क्यों? क्योंकि दक्षिण भारत में अगर सक्रिय नेता में बात करते हैं तो कौन थे? एनी बेसेंट थी और जॉर्ज ऑड्रेल थे और बीपी वाडिया थे। और महाराष्ट्र कर्नाटक में अगर बात करते हैं तो महाराष्ट्र और कर्नाटक में जो तिलक थे वो होम रूल लीग के आंदोलन कर रहे थे। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 80। क्वेश्चन नंबर 80 कह रहा है माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ पुस्तक किनके द्वारा लिखा गया था? तो माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ किसके द्वारा लिखा गया था? ये था महात्मा गांधी के द्वारा। ये महात्मा गांधी की क्या है? आत्मकथा है। महात्मा गांधी से एक चीज और याद रखिएगा, इन्होंने एक हिंद स्वराज भी पुस्तक लिखी है जो बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 81 कह रहा है अगस्त प्रस्ताव की घोषणा किस वायसराय के द्वारा किया गया था? तो अगस्त वायसराय के आ, मतलब अगस्त प्रस्ताव की जो घोषणा थी वो किया गया था लॉर्ड लिनलिथगो के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा, ठीक है। और अगस्त प्रस्ताव था क्या? अगस्त प्रस्ताव था, जनरली कह, कह सकते हैं कि अगस्त प्रस्ताव में था कि मुस्लिमों के हितों का उल्लेख किया गया था तथा उसमें यह बताया गया था कि बिना अल्पसंख्यकों के स्वीकृति के स्वीकृति के बिना, मतलब स्वीकृति के बिना कोई भी जो सरकार है वो संवैधानिक परिवर्तन लागू नहीं कर सकती है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 82। क्वेश्चन नंबर 82 कह रहा है मुस्लिम लीग के संस्थापक सदस्यों में कौन नहीं थे? तो देखिए मोहम्मद जिन्ना नहीं थे, ये बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है और मोहम्मद जिन्ना से सबको लगता है कि ये होंगे ही होंगे, लेकिन मुस्लिम लीग के संस्थापक की अगर बात करते हैं तो मोहम्मद जिन्ना नहीं थे। मुस्लिम लीग की स्थापना जो थी वो 1906 में ढाका में सलीमुल्लाह खां के निमंत्रण पर आगा खां और नवाब वक़ारुल मुल्क की उपस्थिति में हुआ था। क्वेश्चन नंबर 83 कह रहा है काकोरी षड्यंत्र की घटना से संबंधित नहीं थे। तो काकोरी षड्यंत्र की बात करते हैं तो आपके दिमाग में आ गया होगा 9 अगस्त 1925, जो कि उत्तर प्रदेश की एक काकोरी स्टेशन की यह बात है जिसमें 8 डाउन ट्रेन को लूटा गया था और इससे संबंधित राम प्रसाद बिस्मिल थे, अशफाक उल्ला खान थे और राजेंद्र लाहिड़ी भी थे, लेकिन भगत सिंह नहीं थे। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 84 कह रहा है बारदोली सत्याग्रह की घटना कब हुई थी? तो बारदोली सत्याग्रह जो था वो 4 फरवरी 1928 को हुआ था। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और बारदोली सत्याग्रह किसके नेतृत्व में? सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में हुआ था। और इस समय वायसराय कौन था? इस समय लॉर्ड इरविन जो था वो वायसराय था।
क्वेश्चन नंबर 85 कह रहा है नवीनतम अनुसंधानों के आधार पर सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल निम्नलिखित में से किसे माना गया है। देखिए यहाँ क्वेश्चन पूछ रहा है नवीनतम अनुसंधानों के आधार पर, तो नवीनतम अनुसंधानों के आधार पर जो है वो राखी गढ़ी को माना गया है, ठीक है। लेकिन इससे पहले राखी गढ़ी से पहले मोहनजोदड़ो को माना जाता था, ठीक है। राखी गढ़ी की अगर हम लोग बात करते हैं तो राखी गढ़ी जो है वो घग्गर नदी पर है, अभी तत्काल यह हरियाणा में लोकेटेड है और इसके जो उत्खनन करता थे उनका नाम है सूरज भान सिंह और इसका जो उत्खनन हुआ था वो हुआ है 1969 में। मोहनजोदड़ो की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये सिंधु घाटी सिंधु नदी के किनारे है। इसके इसका उत्खनन 1922 में राखल दास बनर्जी के द्वारा किया गया। धौलावीरा, धौलावीरा है गुजरात में और आर एस बिष्ट के द्वारा इसका उत्खनन किया गया था, ठीक है। और हड़प्पा है 1921 में किया गया था, ब्यास नदी के किनारे है और दयाराम साहनी के द्वारा इसका उत्खनन किया गया था। क्वेश्चन नंबर 86 कह रहा है कि ऋग वैदिक कालीन समाज के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है, ये पूछ रहा है। तो देखिए ऋग वैदिक कालीन समाज प्रतिशतात्मक थी, बिल्कुल सही है। इस काल में स्त्रियों की स्थिति सम्मानजनक थी, ये भी सही है। इस काल में बाल विवाह एवं बहु विवाह का प्रचलन था, ये गलत है। इस काल में ऐसा कुछ नहीं है कि बाल विवाह और बहु विवाह का प्रचलन था। जीवन भर अविवाहित रहने वाली स्त्रियों को आमाजू कहा जाता था, ये भी बिल्कुल सही है। देखिए ऋग वैदिक काल की अगर हम लोग बात करते हैं तो आपको पता ही होगा कि जो वैदिक सभ्यता है उसको दो पार्टों में डिवाइड किया गया है। एक है पूर्व वैदिक काल जिसको हम लोग 1500 से 1000 बीसी में था और इसी में ऋग्वेद था, और एक है उत्तर वैदिक काल जो है 1000 बीसी से लेके 600 बीसी तक, और इसी में बाद बाकी तीन यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 87। क्वेश्चन नंबर 87 कह रहा है बुद्ध के जन्म के पूर्व लगभग छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व में भारतवर्ष 16 महाजनपदों में बटा हुआ था, जिसका उल्लेख बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय से मिलता है। अंगुत्तर निकाय निम्न में से किस पिटक का भाग है? तो देखिए अंगुत्तर निकाय जो है वो सुत्त पिटक का भाग है, तो ऑप्शन नंबर सी जो ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। तीन पिटक थे, सुत्त पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक। सुत्त पिटक से याद रखिएगा, सुत्त पिटक में जो है वो पिटकों में बृहतम था और विनय पिटक जो है वो पिटकों में लघुत्तम था। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि तीनों पिटकों में सबसे बृहतम कौन था, तो सुत्त पिटक था, और तीनों पिटक में सबसे लघुत्तम था विनय पिटक, और बीच वाला मतलब मध्यम था अभिधम्म पिटक। सुत्त पिटक से एक चीज याद रखिएगा कि सुत्त पिटक में बुद्ध के धार्मिक विचारों एवं उपदेशों का संग्रह मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 88। क्वेश्चन नंबर 88 कह रहा है कि भारत पर प्रथम विदेशी आक्रमण हखमनी वंश के राजाओं ने किया। इस वंश का संस्थापक कुरुश था। इस वंश का संबंध निम्नलिखित में से किस देश से था? तो इस वंश का जो संबंध था वो था ईरान से। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा, क्योंकि हखमनी वंश के राजाओं का जो संबंध था वो ईरान से ही था। अब कुरुश जो था वो भारत पर आक्रमण का प्रथम प्रयास किया था, लेकिन वो असफल रहा था। और फिर जो कुरुश का उत्तराधिकारी था दारबहु, उसने भारत पर प्रथम सफल विदेशी आक्रमण किया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 89। क्वेश्चन नंबर 89 कह रहा है चंद्रगुप्त मौर्य ने चाणक्य की सहायता से मौर्य साम्राज्य की स्थापना की थी। निम्नलिखित में से कौन सा कथन चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में सत्य नहीं है? तो देखिए चंद्रगुप्त मौर्य ने महापद्मानंद को हराकर मौर्य वंश की स्थापना की थी, नहीं, ये गलत है। क्यों? क्योंकि चंद्रगुप्त मौर्य जो था वो चाणक्य की सहायता से जो नंद वंश का अंतिम शासक था धनानंद, उसको हराकर मौर्य साम्राज्य की स्थापना किया था। उसकी शासन व्यवस्था विकेंद्रीकरण पर आधारित है, ये सही है। उसने जैन साधु भद्रबाहु से जैन धर्म की दीक्षा ली थी, ये भी सही है। वह एक विशाल साम्राज्य प्रशासन करने वाला भारत का प्रथम शासक था, ये भी सही है। यानी ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा, जो कि सत्य नहीं है। क्वेश्चन नंबर 90 कह रहा है निम्नलिखित में से किस स्थल पर सत पगोडा स्थित है? देखिए सत पगोडा की अगर हम लोग बात करते हैं तो सत पगोडा क्या है, मतलब सात स्थल होने के कारण इसको सत पगोडा कहा गया है। जनरली ये महाबलीपुरम में रथ मंदिरों का निर्माण करवाया गया, जिसकी कुल संख्या कितनी थी, सात थी, और इसी के कारण इसे सत पगोडा कहा गया है। और इसी में एक था कोणार्क का सूर्य मंदिर, जो याद रखेगा, जिसको कि ब्लॉक पगोडा भी कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number D Mahabalipuram. Question number 91 कह रहा है निम्न में से कौन आधारभूत उद्योग है? देखिए आधारभूत उद्योग की अगर हम लोग बात करते हैं तो जो भी औद्योगिकरण हो रहा है तो औद्योगिकरण के लिए कुछ विशेष उद्योगों की उपस्थिति आवश्यक है और उन्हीं ऊपर जिसकी उपस्थिति आवश्यक है उसे ही हम लोग आधारभूत उद्योग या कोर उद्योग कहते हैं। तो देखिए कहा जाता है कि आठ आधारभूत उद्योग अभी वर्तमान में है, जो कि है तेल शोधक, विद्युत, कोयला, इस्पात, कच्चा तेल, प्राकृतिक गैस, सीमेंट और उर्वरक। तो ये चारों है, तो यानी ऑप्शन नंबर डी जो होगा यानी एक दो तीन चार, वो हमारा सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 92 कह रहा है यदि किसी अर्थव्यवस्था में भंडारण एवं वितरण की सुविधा में कमी हो एवं इसके कारण मूल्य में बढ़ोतरी हो तब यह स्थिति कहलाएगी। तो तब यह स्थिति क्या कहलाएगी? संरचनात्मक मुद्रास्फीति कहलाएगी। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 93। क्वेश्चन नंबर 93 कह रहा है न्यूनतम समर्थन मूल्य एमएसपी निर्धारण कौन करता है? एमएसपी होता क्या है? न्यूनतम समर्थन मूल्य, मिनिमम सपोर्ट प्राइस। और एमएसपी का निर्धारण करता है सीएसीपी। सीएसीपी यानी कृषि लागत एंड कीमत उद्योग, the commission for agriculture costs and price. यानी इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कृषि लागत एवं कीमत आयोग। और इसको ये एग्जिस्टेंस में कब आया था? ये जनवरी उन्नीस सौ पैंसठ से एग्जिस्टेंस में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 94। क्वेश्चन नंबर 94 कह रहा है निम्नलिखित में से किस सूफी संत ने सात सुल्तानों का कार्यकाल देखा था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा शेख निजामुद्दीन औलिया जो थे उन्होंने सात सुल्तानों का कार्यकाल देखा था। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, निजामुद्दीन औलिया से एक चीज याद रखिएगा, इनके जो सबसे प्रिय शिष्य थे वो थे अमीर खुसरो। ठीक है, नि-, निजामुद्दीन औलिया जो थे वो चिश्ती संप्रदाय के चौथे संत थे। इनका जन्म 1238 में यूपी के बदायूं जिला में हुआ था और इनको बाबा फरीद के नाम से भी जाना जाता था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 95। क्वेश्चन नंबर 95 कह रहा है हुमायूं द्वारा किए गए सैन्य अभियानों का कौन सा क्रम सही है। ठीक है, हुमायूं की अगर बात करते हैं तो देखिए दोहारिया का युद्ध हुआ था 1532 में, चौसा का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ उनचालीस में, मच्छीबारा का युद्ध हुआ था 1555 में और सरहिंद का युद्ध भी हुआ था 1555 में। तो मच्छी मच्छीबारा हुआ था 12 मई 1555 को और सरहिंद का युद्ध जो हुआ था वो 22 जून 1955 को हुआ था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दोहारिया, चौसा, मच्छीबारा और सरहिंद। देखिए हुमायूं से एक और चीज़ याद रखिएगा, कन्नौज या बिलग्राम का युद्ध जो कि हुआ था 1540 में। हुमायूं से याद रखिएगा, हुमायूं जो था वो ज्योतिष में विश्वास करता था और इसलिए सप्ताह के सातों दिन उसने सात रंग के कपड़े पहनने का नियम बनाया था। ठीक है, और ये कब 1530 में सिंहासन पर बैठा था और 1556 में इसकी मृत्यु हो जाती है। 1556 में जब ये इसकी मृत्यु होती है तो एक लेन पुल, आप लोगों ने नाम सुना होगा, लेल पुल, लेन पुल जो थे वो टिप्पणी करते हुए हुमायूं के बारे में कहा था कि हुमायूं जो है वो जीवन भर लड़खड़ाता रहा और लड़खड़ाते हुए ही अपनी जान दे दी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 96। क्वेश्चन नंबर 96 कह रहा है शेर शाह को व्यवस्था प्रवर्तक के रूप में न जानकर व्यवस्था सुधारक के रूप में जाना जाता है। निम्नलिखित में से यह कौन सा कथन शेर शाह के आर्थिक प्रशासन के बारे में सत्य नहीं है? तो शेर शाह के समय आय का सबसे बड़ा स्रोत लगान था, बिल्कुल सही है। मुल्तान में भूमि कर उपज का एक बटा तीन भाग था, ये गलत है। क्यों? क्योंकि एक बटा चार भाग था मुल्तान में जो भूमि कर था। भूमि की माप के लिए उन्होंने बत्तीस अंक वाले सिकंदरी गज एवं सन की डंडी का प्रयोग होता था, ये भी सही है। उन्होंने एक सौ अठहत्तर गेंद चांदी का रुपया चलाया, ये भी सही है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। देखिए शेरशाह से एक चीज याद रखिएगा, शेरशाह जो था वो मारवाड़ के युद्ध में राजपूतों के शौर्य से इतना प्रभावित हो गया था कि उसने कहा था शेरशाह ने कि मैं मुट्ठी भर बाजरे के लिए लगभग हिंदुस्तान का साम्राज्य खो चुका था। क्लियर है? चलिए, और एक चीज और याद रखिएगा, शेरशाह का जो मकबरा है वो कहाँ है? सासाराम में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 97। क्वेश्चन नंबर 97 कह रहा है पानीपत की दूसरी लड़ाई 1556 ईस्वी में अकबर एवं हेमू के बीच हुई। इस युद्ध में मुगल सेना का नेतृत्व किसने किया था? तो इस युद्ध में मुगल सेना का नेतृत्व जो था वो बैरम खान के द्वारा किया गया था। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, और हल्दी घाटी का युद्ध जो हुआ था किस कब? 1576 में। इसमें मुगल सेना का नेतृत्व कौन किया था? यही राजा मान सिंह और आसफ खान ने किया था। क्वेश्चन नंबर 98 कह रहा है कि अकबर द्वारा इबादत खाना की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो देखिए अकबर द्वारा इबादत खाना की जो स्थापना है वो तो किया गया था 1575 में, लेकिन इबादत खाने में सभी धर्मों के लोगों का प्रवेश पूछ दे तब हुआ था 1578 में। 1564 से याद रखिएगा, 1564 में अकबर ने जजिया कर को समाप्त कर दिया था और पंद्रह से याद रखिएगा कि पंद्रह में इन्होंने दीन इलाही की घोषणा की थी।
क्वेश्चन नंबर 99 कह रहा है बाबर द्वारा रचित आत्मकथा बाबरनामा की रचना किस भाषा में की गई है? तो बाबरनामा की रचना तुर्की भाषा में की गई है, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर है। और बाद में फिर अकबर ने पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में खान खाना के द्वारा फारसी भाषा में इसका अनुवाद करवाया था। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड कह रहा है कि कृष्ण देवराव तेलुगु साहित्य के महान विद्वान थे, उन्होंने किस प्रमुख तेलुगु ग्रंथ की रचना की थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा अमुक्त माल्याद की रचना कृष्णदेव राय के द्वारा किया गया था। अगर हम बात करते हैं हरिकथा सार की, तो हरिकथा सार की रचना की गई थी आलसानी पेदन के द्वारा। और परिजात हरण की बात करते हैं तो इसकी रचना की गई थी नंद तिगमन के द्वारा। और राजशेखर रचित की बात करते हैं तो इसकी रचना की गई थी मदगरी मल्लन के द्वारा इसकी रचना की गई थी। क्लियर है? तो आशा करता हूं कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ मैं आप लोगों को हर वीडियो में आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं कि आप लोग अपने मार्क्स कमेंट करके जरूर बताइएगा, क्योंकि जब तक आप लोग मार्क्स कमेंट नहीं कीजिएगा, बहुत सारे लोगों का मार्क्स कमेंट में नहीं आएगा, तो आप लोग को पता नहीं होगा कि हम कहाँ पे स्टैंड कर रहे हैं। इसलिए सब लोगों से अनुरोध है कि आप लोग अपना मार्क्स जरूर शेयर करके बताइएगा। साथ ही साथ मैं वीडियो के स्टार्टिंग में भी आप लोगों से पूछा था कि आप लोग एक सुटेबल टाइमिंग बताइए जिस टाइम मैं लाइव आकर आप लोगों को ये पूरा प्रैक्टिस सेट अवेलेबल करवा दूं। तो आप लोग एक कमेंट में एक सुटेबल टाइम भी मुझे कमेंट करके बताइएगा। Thanks for watching.